आप सभी का स्वागत है current affairs update class में। आज के इस क्लास में हम चंद्रयान 4 के बारे में बात करने वाले हैं। chandrayaan 3 की ऐतिहासिक सफलता के बाद अब बारी है चंद्रयान 4 की। यह कब लॉन्च होगा और इसमें अब तक कार्य क्या-क्या हो चुके हैं, इन सभी बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन आप सभी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो पॉइंट हाईलाइट किया हुआ है उस पर आप सभी को ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। पहला पॉइंट कह रहा है, चंद्रयान 3 मिशन की ऐतिहासिक सफलता के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी isro अब अगले मून मिशन चंद्रयान 4 की तैयारी कर रहा है। चंद्रयान 4 अपने पहले मिशन की तरह नहीं होगा। इस बार जो चंद्रयान 4 होगा वह क्या चांद पर भी जाएगा और वहां से वापस धरती पर भी आएगा, ये बात यहाँ पर लिखा हुआ है। दरअसल chandrayaan 3 को एक ही स्टेज में लॉन्च किया गया था, लेकिन चंद्रयान 4 को दो स्टेज में लॉन्च किया जाएगा। बात करें दो अलग-अलग लॉन्च चंद्रयान 4 के व्हीकल को आगे बढ़ाएंगे, जो न केवल चंद्रमा पर उतरेंगे बल्कि चंद्रमा की सतह से चट्टानों और मिट्टी मून रेजोलिथ को भी भारत वापस लाएंगे, ठीक है। यानी जो चंद्रयान 4 है उसको दो स्टेज में लॉन्च किया जाएगा और chandrayaan 3 था उसे एक ही स्टेज में लॉन्च किया गया था। जो चंद्रयान 4 है वो क्या चांद पर भी जाएगा और वहाँ से धरती पर भी आप वापस आएगा और वहाँ से चट्टानों और मिट्टी को भी भारत वापस लाएगा। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं क्या कह रहा है। चंद्रयान 4 को पहले स्टेज में धरती से लॉन्च किया जाएगा, इसके बाद यह चांद पर लैंड करेगा। चांद पर अपनी सभी टास्क पूरी करने के बाद इसे फिर धरती पर सैंपल पहुंचाने के लिए लॉन्च किया जाएगा और पहली बार लॉन्चिंग के वक्त चंद्रयान जो 4 है उसका कुल वजन होगा 5200 किलोग्राम, जबकि ये चांद से, अ, जब धरती पर आएगा तो इसका वजन हो जाएगा 1527 किलोग्राम, ठीक है, ताकि ये आसानी से धरती के ऑर्बिट में दाखिल हो सके। आपको इतनी बातें ध्यान रखनी है। एक बार फिर से इस पॉइंट को हम देख लेते हैं। चंद्रयान 4 को पहले स्टेज में धरती से लॉन्च किया जाएगा, इसके बाद यह चांद पर लैंड करेगा, फिर चांद पर अपनी सभी टास्क पूरी करने के बाद इसे फिर धरती पर सैंपल पहुंचाने के लिए लॉन्च किया जाएगा। पहली बार लॉन्चिंग के वक्त जो चंद्रयान 4 है उसका कुल वजन रहेगा 5200 किलोग्राम, जबकि चांद से जब ये धरती की ओर लॉन्च होगा तब इसका वजन हो जाएगा 1527 किलोग्राम, जो कि ध्यान रखिएगा, ताकि ये आसानी से धरती के ऑर्बिट में दाखिल हो सके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक। यहाँ पे जो भी आपको आर्टिकल दिख रहा है वो सारे गूगल से लिए गए हैं, तो आपको ये नहीं देखना है कि कहाँ से, अ, मतलब इसको इकट्ठा कर कर आपको मैं बता रहा हूँ। तो मैं आपको बता दूँ ये सारे के सारे गूगल से मतलब लिए गए लिए हुए हैं, ठीक है। आपको घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। लिखा हुआ है चंद्रयान 4 मिशन में दो और अतिरिक्त कंपोनेंट होंगे जिन्हें चंद्रमा से नमूने वापस लाने और उन्हें पृथ्वी पर गिराने का काम सौंपा जाएगा।
यानी जो चंद्रयान 4 है अपने साथ पाँच मॉड्यूल लेकर जाएगा। ध्यान रखिएगा, चंद्रयान 4 अपने साथ कितने मॉड्यूल लेकर जाएगा? तो पाँच मॉड्यूल लेकर जाएगा। इसमें ascender module, descender module, propulsion module और ट्रांसफ़र मॉड्यूल और रीएंट्री मॉड्यूल होंगे। ठीक है, ये पाँच मॉड्यूल चंद्रयान जो 4 है अपने साथ लेकर जाएगा। हर मॉड्यूल का अलग अलग काम होगा। बता दें कि chandrayaan 3 में तीन मुख्य कंपोनेंट शामिल थे, जिनमें लैंडर, रोवर और प्रोपल्सन मॉड्यूल था, जबकि चंद्रयान 4 में पाँच मॉड्यूल होगा, जिनमें से ascender module, descender module, propulsion module, transfer module और री एंट्री मॉड्यूल शामिल होंगे। इसको आप सभी ध्यान रखिएगा। इंडिया टुडे रिपोर्ट के मुताबिक मैं ये आपको बता रहा हूँ। चलिए आगे देख लेते हैं। ये होंगे चंद्रयान 4 के पाँच कंपोनेंट। पहला है प्रोपल्सन मॉड्यूल, इसको हम पढ़ लेते हैं। ये चंद्रमा 3 की तरह ही होगा। प्रोपल्सन मॉड्यूल अलग होने से पहले चंद्रयान 4 को चंद्र कक्षा में मार्गदर्शन करेगा। रॉकेट से अलग होने के बाद धरती की ऑर्बिट से लेकर चाँद की ऑर्बिट में एंट्री तक की जो जिम्मेदारी है वह इस मॉड्यूल की हो जाएगी। ठीक है, चाँद की ऑर्बिट में एंट्री तक की जो जिम्मेदारी है वो इसकी हो जाएगी। नहीं, सॉरी, धरती की ऑर्बिट से लेकर चाँद की ऑर्बिट में एंट्री तक की जो जिम्मेदारी है वो प्रोपल्सन मॉड्यूल की हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला मॉड्यूल देख लेते हैं, जबकि नाम है क्या इसका, डिसेंडर मॉड्यूल। यह मॉड्यूल chandrayaan 3 के विक्रम लैंडर लैंडर की तरह ही है, जो कि चंद्रमा पर लैंडिंग करेगा। और तीसरा कह रहा है एसेंडर मॉड्यूल। एक बार जब भी सैंपल कलेक्ट हो जाएँगे तो फिर एसेंडर मॉड्यूल लैंडर से बाहर निकल जाएगा और पृथ्वी पर लौटना शुरू कर देगा। नमूने इकट्ठे करने के बाद यह चंद्रमा की सतह से उड़ान भरने और ट्रांसफ़र मॉड्यूल के साथ धरती की ऑर्बिट तक पहुंचाने का काम भी इसी मॉड्यूल का होगा। और इस मॉड्यूल का नाम क्या है, तो एसेंडर मॉड्यूल हो जाएगा। चौथा मॉड्यूल है ट्रांसफ़र मॉड्यूल। यह एसेंडर मॉड्यूल को पकड़ने और इसे चाँद की कक्षा से बाहर निकालने के लिए जिम्मेदार होगा। चट्टान और मिट्टी के नमूने के साथ कैप्सूल के अलग होने से पहले यह पृथ्वी पर वापस आ जाएगा। आगे लिखा हुआ है, दो लॉन्च व्हीकल होंगे शामिल। isro चीफ के मुताबिक भारत का सबसे भारी लॉन्च व्हीकल L V M three तीन कंपोनेंट के साथ लॉन्च होगा, जिसमें प्रोपल्सन मॉड्यूल, डिसेंडर मॉड्यूल और एसेंडर मॉड्यूल शामिल होंगे, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ लिया। यह 2023 में chandrayaan 3 मिशन की तरह ही होगा। इसके बाद ट्रांसफ़र मॉड्यूल और री एंट्री मॉड्यूल को ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी पी एस एल वी पर लॉन्च किया जाएगा। isro ने अभी तक इस बारे में विस्तृत जानकारी नहीं दी है कि कौन सा लॉन्च सबसे पहले होगा। ठीक है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो आज के क्लास में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं यह जो जानकारी है वो आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है।
और मेहनत भी लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अपने दोस्तों में इस जानकारी को आप सभी शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप, टेलीग्राम पे आप सभी शेयर ज़रूर करिएगा। आपका दिल करे तो एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको यहाँ पे ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। playlist को आप सभी चेकआउट जरूर कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारे क्लासेस मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और क्लास के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।